गवर्धा जलमे से 36 गड़ के खजुराहो के नाम से प्रसेद भौरम देव मंदिर का स्थित्व खत्रे में था जहां जलमे स्थापित 11 शताबदी के प्राचेन मंदिर और एतहासिक स्थल नीव को मजबूत करने के नाम पर पुरातत वभाग द्वारा बड़ी लापरवाही स पहुंची जहां पुरातत वभाग के टीम ने कलेक्टर और पीर अब्लोडी वभाग के अधिकारियों की मौजूद्की में मंदिर परिसर का निरिक्षन किया आपको बता दे कि मंदिर की मजबूती को बनाये रखने के लिए पुरातत वभाग की निग्रानी में कारे प्रारम्पु कराने का दावा कर रही है वभाग के टीम के सदस्यों ने बताया कि छत्तस कड़ की प्राश्रीन भूमदेव मंदिर की नीव को मजबूत बनाने के लिए तकनीकी रूप से कारे किया जाएगा कलेक्टर जन्मिजय महोवे ने संस्कृती एवं पुरातत वभाग के टकनीकी टीम और प्रशासन के साथ बैठक की अस बैठक ने अधिकारियों ने भूमदेव मंदिर परिसर में होने वाले कारियों की जनकारी दी वहीं मंदिर की छट से पानी के रिसाब को रूखने और वाटर प्रूफिंग केमिकाल रिपैरिंग का कारे पुरातत वभाग की मौझूदकी में होगा फिलाल मंदिर का जो पश्चिमी हिस्सा है उसमें ट्राइल ट्रेंच लेकर के ये देखा जा रहा है कि जो ओल्ड टेक्नोलोजी में उन्होंने प्लिंट प्रोटेक्शन के लिए क्या किया था ताकि उसी के एकोर्डिंगली जो है हम आगे अपनी कारियोजना बना सके ताकि मंदिर का जो मुल्संडचना है उसको किसी प्रकार से छती न पहुंचे और हम देख सकते हैं कि ये पूरा जो मंदिर परिशर है ये एक पहारी घाटियों के बीच में है जिसकी वर्जे से यहां जलवाईरिक प्रभाव से वेदरिंग एफेक्ट के कारण यहां काफी पत्थरों में रियक्शन होते हैं इसके आसपास पैड़ बहुत सारे हैं जिनकी जड़े हो सकता है कि प् को काम दिया है उसमें भी काम स्टाइट किया है काम स्टाइट करके ट्राइल ट्रेंज लिया है ट्राइल ट्रेंज में पता करना चाहरा है कि फांड़ेशन में क्या है बिट्टी है बोल्डर से या फिर स्टेफ से या प्लीन या और आर मेसनरी है या फिर फाइन मेसनरी है को चेक करने के लिए हम लोग उसको चेक करा हैं